तो आज हम दो हज़ार तेईस के एंडिंग तक आने वाले दस काफी बड़े फिल्मों के बारे में बात करने वाले हैं, जो कि ये पार्ट वन होगा। तो चलिए देखते हैं कौन कौन सी movies पार्ट वन में है। वैसे तो बहुत ही बड़े बड़े फिल्में आ रहे हैं जो कि बॉक्स ऑफिस पर तहलका मचाने वाले हैं, तो एक भी फिल्मों को मिस मत कीजिएगा। और दोस्तों आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, क्योंकि आने वाले वक्त में काफी बड़े बड़े फिल्में आने वाले हैं। तो शुरुआत करते हैं नंबर दस से। तो नंबर दस पर है maidaan, जो कि ये अजय देवगन की हिस्ट्री ड्रामा स्पोर्ट के ऊपर मूवी होने वाली है। इस मूवी की कहानी भारत की आजादी के बाद के समय में सेट है। फिल्म की कहानी उस समय की भारतीय फुटबॉल टीम और उसके कोच सैयद अब्दुल रहीम के बारे में है। रहीम भारत के वो अनजान हीरो है जिनका नाम इतिहास के पन्नों में स्वर्ण अक्षरों में लिखा हुआ है। maidaan मूवी में नाइनटीन फिफ्टी टू से लेकर नाइनटीन सिक्सटी टू के बीच के समय को दिखाया जाने वाला है। इस मूवी को अमित शर्मा रविंद्रनाथ ने डायरेक्ट किया है। वही इसके लीड रोल में आपको अजय देवगन, प्रियामणि और रुद्रनील घोष देखने को मिलेंगे। और ये मूवी तेईस जून को आने वाली थी, लेकिन कुछ रीजंस की वजह से इस मूवी की रिलीज डेट आगे बढ़ा दी गई। तो नंबर नौ पर आती है rocky aur rani ki prem kahani. Rocky aur rani ki prem kahani इस साल की फेमस फिल्मों में से एक है। ये एक फैमिली ड्रामा फिल्म है, साथ ही इसमें कॉमेडी और रोमांस का भी तड़का है। इस मूवी की कहानी की बात करें तो इस मूवी के कहानी में रणवीर सिंह एक ऐसे लड़की की भूमिका निभा रहे हैं जिसे फिजूल खर्ची पसंद है। वही दूसरी तरफ आलिया भट्ट ईमानदार ऑडिटर्स के परिवार की एक बंगाली लड़की है। वही इस मूवी को करण जौहर डायरेक्ट कर रहे हैं, जिनकी अभी तक एक भी फिल्म फ्लॉप नहीं गई, जिसके लीड रोल में हमें रणवीर सिंह और आलिया भट्ट नजर आएंगे। और ये मूवी को अट्ठाईस जुलाई दो हज़ार तेईस के मौके में रिलीज किया जाएगा। नंबर आठ पे है animal. Animal movie Ranbir Kapoor की आने वाली काफी वायलेंट मूवी होने वाली है। इस मूवी की कहानी गैंगस्टर परिवार की है, जहां पर मूवी के अंदर उनके पिता अनिल कपूर एक गैंगस्टर है और रणबीर कपूर उनके बेटे बने हुए हैं। वही रणबीर कपूर एक लेक्चरर का रोल प्ले करेंगे और उसके बाद रणबीर कपूर कौन से रीजन के वजह से अपने खतरनाक लुक में आएंगे, ये इस मूवी में दिखाया जाने वाला है। इस मूवी को डायरेक्शन दिया है संदीप रेड्डी वंगा ने, जिन्होंने कबीर सिंह और अर्जुन रेड्डी जैसी बेहतरीन मूवी को डायरेक्शन दिया है। वही इसके लीड रोल में हमें रणबीर कपूर, अनिल कपूर, रश्मिका मंदाना और बॉबी देओल भी देखने को मिलेंगे। और इस मूवी का बजट डेढ़ सौ से लेकर दो सौ करोड़ तक होने वाला है और ये मूवी पैन इंडिया पर रिलीज की जाएंगी। वही ये मूवी ग्यारह अगस्त दो हज़ार तेईस को देखने मिलेंगी। तो नंबर सात पर है neeyat. ये एक क्राइम मिस्ट्री मूवी होने वाली है। इस मूवी में एक जासूस की सस्पेंस भरी कहानी है और जासूस का किरदार विद्या बालन निभा रही है, जो कि एक अरबपति के पार्टी में मर्डर होता है, उसकी जांच एक जासूस करती है, यानी कि विद्या बालन। इस मूवी को अनु मेनन ने डायरेक्ट किया है। वही इसके लीड रोल में हमें विद्या बालन, राम कपूर, राहुल बोस और भी कई सारे एक्टर देखने को मिलेंगे।
और ये फिल्म सात जुलाई दो हज़ार तेईस को आने वाली है। आते हैं नंबर छह पर। तो नंबर छह पर है dream girl two. ये मूवी दो हज़ार उन्नीस में आई आयुष्मान खुराना की ब्लॉकबस्टर मूवी ड्रीम गर्ल का सीक्वल होने वाली है। ये एक कॉमेडी ड्रामा फिल्म होने वाली है और इस मूवी का डायरेक्शन राज सांडिल्य द्वारा किया जा रहा है, जिसमें हमें आयुष्मान खुराना, अनन्या पांडे, अन्नू कपूर, परेश रावल और भी कई सारे दिग्गज कलाकार देखने को मिलेंगे। बात करें इस मूवी की रिलीज डेट की तो ये मूवी पच्चीस अगस्त दो हज़ार तेईस को देखने मिलेंगी। तो चलते हैं नंबर पाँच पर। तो नंबर पाँच पर है O M G two. O M G two Akshay Kumar की आने वाली कॉमेडी ड्रामा फिल्म होने वाली है, जो कि ये मूवी दो हज़ार बारह में आई अक्षय कुमार की ओ एम जी मूवी का सेकंड पार्ट होने वाला है। मीडिया रिपोर्टर्स के मुताबिक जहां दो हज़ार बारह की ओ एम जी मूवी धर्म पर आधारित थी, वही O M G two Indian education system पर बेस्ड होगी और ये मूवी को अमित राय डायरेक्ट कर रहे हैं। वही इस मूवी के लीड रोल में हमें अक्षय कुमार, पंकज त्रिपाठी, यामी गौतम और भी कई सारे कलाकार देखने को मिलेंगे और ये मूवी भी ग्यारह अगस्त दो हज़ार तेईस को रिलीज होने वाली है। नंबर चार पे है ajmer बानवे। ये एक क्राइम हिस्ट्री मूवी होने वाली है। इस मूवी की कहानी एक सत्य घटना पर आधारित है। साल उन्नीस सौ बानवे अप्रैल के महीने में राजस्थान के अजमेर में सैकड़ों लड़कियों के साथ हुई हैवानियत के बारे में इस मूवी में दिखाया जाने वाला है। वही इस मूवी को डायरेक्शन दिया है पुष्पेंद्र सिंह ने और इसके लीड रोल में हमें करण वर्मा, सुमित सिंह, सयाजी शिंदे और भी कई सारे एक्टर देखने को मिलने वाले हैं। तो बात करते हैं मूवी के रिलीज डेट के बारे में। तो मूवी को चौदह जुलाई दो हज़ार तेईस के मौके में रिलीज किया जाएगा। तो नंबर तीन पर है Ganapath. Ganapath movie Tiger Shroff की आने वाली काफी बड़ी एक्शन ड्रामा फिल्म होने वाली है। वही इस फिल्म का बजट डेढ़ सौ करोड़ तक होने वाला है, जिसका डायरेक्शन विकास बहल द्वारा किया जा रहा है, जिन्होंने कुछ समय पहले ऋतिक रोशन के साथ सुपर थर्टी जैसी सुपरहिट फिल्म दी है। इस मूवी के लीड रोल में टाइगर श्रॉफ और कृति सनन जबरदस्त एक्शन ड्रामा करते हुए नजर आएंगे और ये मूवी बीस अक्टूबर दो हज़ार तेईस को रिलीज होने वाली है। नंबर दो पर आती है yodha. Yodha movie Siddharth Malhotra की आने वाली एक्शन ड्रामा फिल्म होने वाली है, जिसका डायरेक्शन सागर अम्ब्रे और पुष्कर ओझा द्वारा किया जा रहा है। इस फिल्म में सिद्धार्थ मल्होत्रा और दिशा पटानी लीड रोल में नजर आएंगे। पहले इस मूवी को साल दो हज़ार इक्कीस में रिलीज किया जाने वाला था, लेकिन महामारी के कारण इस फिल्म की रिलीज डेट आगे बढ़ा दी गई और उसके बाद ये मूवी सात जुलाई दो हज़ार बाईस को रिलीज करने वाले थे, लेकिन कुछ रीजन के कारण इस मूवी को फाइनली पंद्रह सितंबर दो हज़ार तेईस को रिलीज किया जाएगा। तो दोस्तों फाइनली नंबर वन पर आती है jawan. Jawan movie Shahrukh Khan की आने वाली काफी बड़ी मूवी होने वाली है। इस मूवी का बजट दो सौ करोड़ से लेकर ढाई सौ करोड़ होने वाला है। एक मीडिया रिपोर्टर ने अपनी लेटेस्ट रिपोर्ट में जानकारी दी है कि jawan मूवी में शाहरुख खान डबल रोल में दिखेंगे। ऐसे भी कहा जा रहा है कि jawan मूवी की स्टोरी लीक हो गई है, जिसका डायरेक्शन एटली कुमार द्वारा किया जा रहा है। इस फिल्म में शाहरुख खान के साथ साउथ की हीरोइन नयनतारा लीड रोल में नजर आएंगी। वहीं इस फिल्म में सान्या मल्होत्रा और सुनील ग्रोवर भी को एक्टर के रूप में दिखाई देंगे। और इस मूवी को सात सितंबर दो हज़ार तेईस में हिंदी भाषा के अलावा तमिल, तेलुगु, मलयालम और कन्नड़ भाषा में भी रिलीज किया जाएगा। तो ये थे दो हज़ार तेईस के एंडिंग तक आने वाली दस बड़ी फिल्मों का पार्ट वन। तो आप सभी लोग किस फिल्म के लिए वेट कर रहे हो, कमेंट में लिखकर बताना है। वीडियो पसंद आई तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.